Hello guys, welcome to Achieve IAS. My name is Ayush Methi. इस वीडियो में हम एंशिएंट History of India का एपिसोड सेवन्थ स्टार्ट करने जा रहे हैं। एपिसोड सिक्स में हमने हड़प्पा के बारे में कुछ कुछ पढ़ा था। आज हम उसके आगे बढ़ते हुए स्कल्पचर्स की बात करते हैं। शुरू करने से पहले आपको बता दूं, हमारे सभी NCERT सब्जेक्ट्स के लिए सेपरेटली भी और एक साथ भी आप कोर्स बाय कर सकते हैं टेस्ट सीरीज़ के फॉर्मेट में। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा सकते हैं। Sculpture of Harappa, seals. Seal square भी होती थी, मोस्टली स्क्वायर ही होती थी, ट्रायंगुलर भी मिली, रेक्टेंगुलर भी मिली और सर्कुलर भी मिली। तो क्वेश्चन अगर आ जाए कि सारी सील्स ओनली स्क्वायर ही थी, तो नहीं, ट्रायंगुलर भी थी, रेक्टेंगुलर भी थी और सर्कुलर भी थी। सारी की सारी सील्स स्टेटाइट से बनी हुई थी? नहीं, सील्स मोस्टली स्टेटाइट से बनी हुई थी, लेकिन agate, chert, copper, fence, terracotta seals भी फाउंड हुई थी। साथ ही साथ कॉपर, गोल्ड और आइवरी भी फाउंड हुई थी। क्वेश्चन आ जाता है कि गोल्ड की कुछ हमको मिला नहीं, गोल्ड की सील्स हमको मिली नहीं, कॉपर की नहीं मिली, तो ऐसा कुछ नहीं है, कॉपर, गोल्ड, आइवरी सील्स भी मिली थी। मोस्ट सील्स पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट है और इसीलिए डिसिफर करना बाकी है। ये पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट होती है, ये आपको जो अल्फ़ाबेट्स दिख रहे हैं एक तरीके से पिक्चर के रूप में, कहीं पे आ, फिश का निशान होता, फिश का लेटर होता, मतलब जो लिविंग ऑर्गेनिज्म थे उनकी ही शेप में ये लेटर बनाते थे। तो डेसिफर करना बहुत मुश्किल हो गया। आखिर आप ये देखो ना, ये फिश है, फिश की शेप में, तो ये डेसिफर करना मुश्किल है कि आखिर वो इनसे बताना क्या चाहते थे। कई वो लोग तो शक करते हैं कि ये राइटिंग भी थी कि नहीं थी, जिस चीज़ को हम स्क्रिप्ट मान रहे हैं वो स्क्रिप्ट है कि नहीं है। मैंने पढ़ा था कि एक बहुत इंटरेस्ट रखने वाले हड़प्पा में एक बहुत बड़े आदमी थे, तो उन्होंने क्या किया कि दस हज़ार डॉलर का ऑक्शन रख दिया था, इनाम रख दिया था कि जो भी मुझे पचास लेटर वाली स्क्रिप्ट बता देगा हड़प्पा की। तो वो कहते थे कि मोस्टली हड़प्पन जो होते हैं वो इलिटरेट है, पढ़े लिखे नहीं है, तो उनकी स्क्रिप्ट केवल ऐसे ही है डिज़ाइन। तो कहते थे अगर कोई मुझे सबूत ला के दे देगा कि वो पढ़े लिखे हैं तो मैं उनको दस हज़ार डॉलर दे दूंगा। तो इस तरह की बातें भी होती हैं, क्योंकि जब तक डेसिफर नहीं होंगी तब तक तो ऐसी थ्योरी चलेंगी ही। Script mostly right to left लिखी हुई थी, लेकिन बारे डायरेक्शनल भी पाई गई जिसमें लेफ्ट टू राइट और राइट टू लेफ्ट दोनों थी। एनिमल्स के इंप्रेशंस भी थे, काउ का एविडेंस नहीं मिला। सील्स कमर्शियल पर्पस के लिए यूज़ भी की जाती थी और एमुलेट्स के तौर पे यूज़ की जाती थी, एजुकेशन के लिए भी यूज़ भी की जाती थी। स्वास्तिका डिज़ाइन की सील्स भी पाई गई।
इंटरनल एक्सटर्नल ट्रेड दोनों होता था, लेकिन मैं आपको एक बात बता दूँ, सील्स कमर्शियल पर्पस के रूप में यूज़ की जाती थी। इसका मतलब ये नहीं है कि जैसे आज हम पैसे दे के कोई सामान खरीद लेते हैं तो सील्स दे के हम कोई सामान खरीद लेते हैं, नहीं। सील्स एक तरीके से आपकी जो प्रॉपर्टी है उसका एक राइट देती थी आपको। मतलब अगर आपके पास सील है तो आपको परमिशन मिल जाएगी एंटर होने की। तो एक तरीके से वो मनी नहीं थी, लेकिन दस्तक मैं जिनको कहूँ आज के टाइम पे जब वो ब्रिटिशर्स आए दस्तक इशू हुए थे, वैसे मान सकते हैं आप कि आपने प्रॉपर्टी ऑन कर रखी है, उसका एक प्रतीक था, उसका एक आपको परमिशन थी। तो बार्टर सिस्टम था उस टाइम, मतलब आप जो है गेहूँ ले लो, चावल दे दो, ऐसे बार्टर सिस्टम था वो। गुड्स का आदान प्रदान होता था, exchange of goods without any metallic money. Metallic money market में नहीं थी, ये बात सुन लो। सील्स कमर्शियल पर्पस के लिए यूज होती थी, होती थी। क्या मेटेलिक मनी थी? नहीं, मेटेलिक मनी नहीं थी। बार्टर सिस्टम था। इनलैंड ट्रांसपोर्ट तो बैलगाड़ियों से ही होता था, बुलक जो कार्ट्स होती थी, ये देख सकते हैं आप। Pashupati seal, unicorn seal. Pashupati seal के बारे में प्रश्न आ जाए तो आप कह सकते हैं कि लेफ्ट में जो है ये आप देख सकते हैं एलिफेंट है, उसके नीचे टाइगर है, फिर राइनो है, फिर बफेलो है, और दो एंटेलोप्स जो है अपोजिट साइड में ऐसे खड़े हैं, ठीक है। ये यूनिकॉर्न सील है, आप देख सकते हैं। ये ब्रॉन्ज फिगर्स हैं, तो ब्रॉन्ज फिगर इस तरीके से होते थे। लॉक्स लोस्ट वैक्स टेक्निक और साइड परड्यू टेक्निक जिसको कहते हैं उसके द्वारा ही बनाए जाते थे। इस टेक्निक के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो यूट्यूब पे आप लिख सकते हैं, आपको कई तरह की वीडियोस आराम से मिल जाएंगी ब्रॉन्ज फिगर्स बनाते हुए। और यही टेक्निक आज भी कई देश के कई जगहों पे यूज़ में होती है, इस वजह से यूट्यूब पे कई वीडियोस अवेलेबल भी हैं। मैं आपको बता दूं कि हड़प्पा का जो हम अभी पार्ट पढ़ रहे हैं आर्ट एंड कल्चर का, ये एंशिएंट हिस्ट्री है, लेकिन अभी सेगमेंट आर्ट एंड कल्चर का है, और यही जो मैं आर्ट एंड कल्चर की वीडियो डालूंगा आज तो वो भी यही होगी सेम। तो कंफ्यूज मत हो जाइएगा कि एंशिएंट हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर की वीडियो सेम कैसे आ गई, क्योंकि अभी टॉपिक बिल्कुल सेम चल रहा है। तो ब्रॉन्ज फिगर आप देख सकते हैं, ये डांसिंग गर्ल है। डांसिंग गर्ल वर्ल्ड की ओल्डेस्ट ब्रॉन्ज स्कल्पचर है, ये ध्यान रखिए। त्रिभंगा पोस्चर में है ये, ये लेफ्ट हैंड में इनके बैंगल्स हैं, राइट हैंड में ब्रेसलेट है, नेकलेस टाइप भी है, तो ये चीज़ें याद रखिए। और ये बुल है, जो ब्रॉन्ज बुल है, शायद मोहनजोदारो में मिला था। अभी हम आगे एक साथ सारी साइट्स में क्या-क्या मिला उसकी टेबल देखेंगे, तो अभी तो आपको इंट्रोडक्शन के लिए बता रहा हूँ। टेराकोटा फिगर्स तो मिले ही थे, बेक्ड फायर बेक्ड क्ले से बनते थे, थोड़े नंबर में कम थे और क्रूड थे, फाइन शेप्ड नहीं थे। जैसे ये फाइन शेप्ड आपको दिख रहे हैं ना ब्रॉन्ज के, वैसे टेराकोटा फिगर्स ये देखिए, ये है टेराकोटा फिगर्स, ये फाइन शेप्ड हैं, पॉलिश्ड हैं इतने नहीं, ठीक है। तो नंबर में भी कम थे और क्रूड शेप में थे, पिंचिंग मेथड से बनते थे। क्वेश्चन आ जाए कि लोस्ट वैक्स टेक्निक से कौन से, अ, प्रोडक्ट बनते थे, तो ब्रॉन्ज फिगर्स। और टेराकोटा वाले कौन से मेथड से बनते थे, पिंचिंग मेथड से। गुजरात और कालीबंगन जो राजस्थान में, उसमें कई जगहों पे ये मिले हैं मोस्टली। मदर गोडेस और मास्क ऑफ हॉर्न्ड डाइटी एक एग्जाम्पल है। जैसे ये जो आपके सामने है, ये एक तरीके से टेराकोटा फिगर्स ही हैं, आप देख सकते हैं। ये वहाँ का बुल है, और बुल को तो काफ़ी रिलीजियसली वो मानते थे, हालांकि कोई रिलीजन नहीं था परफेक्ट, लेकिन काफ़ी वर्शिप की जाती थी, ये भी देख सकते हैं आप।
ये देखिए कितना प्यारा टेराकोटा फिगर है। ये भी है एक। पोट्री, पोट्री की मैं बात करूँ तो देखो प्लेन पोट्री भी थी और पेंटेड पोट्री भी थी। पेंटेड पोट्री को red and black pottery pottery भी कहा जाता था। Trees, birds, animal figures, geometric pattern सब थे। फाइन व्हील मेड वेयर्स भी थी, कई हैंडमेड भी थी, ठीक है। मोस्टली हैंड, मोस्टली जो है व्हील मेड वेयर्स थी, कई हैंडमेड भी थी। पॉलीकॉम पोट्री भी थी। डेकोरेटिव पर्पसेज और हाउस होल्ड पर्पस दोनों के लिए यूज में होता था। सजा दो या कुछ सामान रख लो, या स्ट्रेनिंग, लिक्वर की स्ट्रेनिंग के लिए रख लो, तो दोनों के लिए था। सजा भी लो और सामान रख भी लो, स्टोरेज के लिए भी था। तो ऑर्नामेंट्स की मैं बात करूँ तो वुमेन और मैन के द्वारा दो तरह के ऑर्नामेंट्स दोनों पहनते थे, मतलब चार तरह के थे जो दोनों पहनते थे, नेकलेस, फिलेट्स, आर्मलेट्स, फिंगरिंग्स। और वुमेन के द्वारा केवल ये तीन थे जो वुमेन ही पहनती थी, गिडल्स, इयरिंग्स, एंकलेट्स। चार पांच बार पढ़ेंगे तो याद हो जाएगा। हड़प्पन जो है कॉटन और वूल यूज में लेते थे, कॉटन और वूल यूज में लेते थे। ये देखिए आप, ये बियर्डेड प्रिस्ट है, ये काफ़ी जो है फेमस भी है। बियर्डेड प्रिस्ट इसलिए फेमस है क्योंकि इससे पता चलता है कि हड़प्पा में जो वो लोग थे वो फैशन के प्रति कितना जागरूक थे। वो उनकी खुद की हेयर स्टाइल भी होती थी। फिलेट ये देखिए, ये आर्मलेट भी है, ये डिज़ाइन देखिए, इनकी कपड़े पहनने की स्टाइल देखिए। ये जो है मैं आपको इंटरेस्टिंग चीज़ बता रहा हूँ कि वहाँ पे चेस और डाइस भी मिला था। हड़प्पन जो थे वहाँ पे चेस और डाइस भी मिला था। काफ़ी सोचने वाली बात है कि वो लोग कितने स्पोर्ट्स, फैशन, डिज़ाइन में कितने जागरूक थे। तो गाइज आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं एंशिएंट History वाले चैप्टर में, और कल हम जो है इकोनॉमी का सेक्शन पढ़ेंगे हड़प्पा में, और कल हड़प्पा अपना ख़त्म हो जाएगा। चलिए फिर Art and Culture के लिए शाम को मिलते हैं वापस। धन्यवाद।